Magical money tractor. Suresh और रमेश नाम के दो भाई थे। सुरेश बहुत ही मेहनती था तो रमेश कामचोर था। उनके पास खुद की खेती नहीं थी, इसलिए वो दोनों एक किसान के पास किराए से खेती के काम पर जाते थे। काम करते करते बीच में ही रमेश रुक जाता है और कहता है,
अरे भैया, मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, क्या आप मेरा काम कर लोगे?
हाँ रमेश, तुम जाओ और आराम कर लो, तुम्हारा काम भी मैं ही कर लेता हूँ।
रमेश तबीयत का बहाना बनाकर पेड़ के नीचे सो जाता है। उधर सुरेश शाम तक सारा काम खत्म कर देता है और जब किराया मिलने की बारी आती है तो रमेश जल्दी से उठकर आ जाता है। वो खेत का मालिक उन दोनों को उनके कामों का बराबर का पैसा देता है। रमेश को पैसे उस काम के मिलते हैं जो कि उसने किया ही नहीं। तब रमेश सोचता है,
अरे वाह, ये तो बड़ा अच्छा आइडिया है। भैया काम करते रहेंगे और पैसे मुझे मिलते रहेंगे।
रमेश उस दिन के बाद से बस इसी तरह से काम चोरी करने लगता है। सुरेश भी रमेश को कुछ नहीं बोलता था। कुछ दिनों के बाद उन दोनों की शादी हो जाती है। दोनों भी अलग-अलग रहने लगते हैं, पर रमेश की काम चोरी वैसे के वैसे ही रहती है। एक बार सुरेश काम से देर से आता है, तब उसकी पत्नी कमला कहती है, आप इतने देर से क्यों आए हो जी? रमेश भैया तो कब से आए हैं घर में।
अरे थोड़ा ज्यादा काम था इसलिए देरी हो गई।
हाँ हाँ, मैं सब समझती हूँ आपकी देरी का कारण। रमेश भैया का काम आप ही करके आए होंगे। आप रमेश भैया को कुछ कहते क्यों नहीं जी? वो अपना काम आप पर थोप देते हैं और घर आकर आराम करते रहते हैं।
अरे अभी वो छोटा है, धीरे धीरे सब समझ जाएगा। तुम छोड़ो इस बात को, चलो खाना लगाओ, मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है।
कमला को रमेश की कामचोरी दिखाई तो दे रही थी, पर सुरेश अपने भाई से बहुत प्यार करता था, इसलिए वो उसे कुछ भी नहीं कहता था। एक बार दोनों भाई मिलकर खेत में काम करने जा रहे थे कि तभी एक पेड़ के नीचे एक साधु बाबा तपस्या करते हुए वो दोनों देख लेते हैं। तभी एक बड़ा सा जहरीला सांप उस साधु बाबा की तरफ जाते हुए वो दोनों देख लेते हैं। ये देखकर रमेश डर के मारे वहां से भाग जाता है, पर सुरेश बहुत ही हिम्मत करके उस सांप को पकड़कर दूर फेंक देता है। पर इस गड़बड़ की वजह से साधु बाबा अपनी तपस्या से जाग जाते हैं और वो कहते हैं,
तुम कौन हो बेटा? बिना डरे सांप से तुमने मुझे बचाया है, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया की कोई बात नहीं है साधु बाबा, आप तपस्या में लीन थे, मैं आपकी तपस्या में कोई भंग ना गिरे इसलिए उस सांप को उठाकर दूर फेंक दिया। तुम बहुत ही नेक दिल इंसान हो बेटा, ये लो मेरी तरफ से एक तोहफा।
साधु बाबा कुछ मंत्र बोलकर एक Magical Money ट्रैक्टर प्रकट करते हैं, जो कि पैसों से सजाया हुआ था। तब साधु बाबा कहते हैं,
बेटा ये लो, ये एक Magical Money ट्रैक्टर है जो तुम्हें हर रात खूब सारा पैसा देगा, पर इसका गलत कामों के लिए कभी भी इस्तेमाल मत करना और इससे गरीब लोगों की भी तुम मदद करना।
सुरेश वो Magical Money ट्रैक्टर लेकर घर चला जाता है और कमला को सारी बात बताता है। कमला बहुत खुश हो जाती है। रात के वक्त उस ट्रैक्टर से खूब सारा पैसा निकलने लगता है और वो पैसा ट्रैक्टर में जमा हो जाता है। एक ही रात में ट्रैक्टर भर के पैसे सुरेश को मिल जाते हैं। फिर क्या, सुरेश अपने लिए एक नया खेत खरीदता है और गरीब लोगों को भी वो पैसे बांटता है। पर जब ये बात रमेश को पता चलती है तब वो अपने भाई के पास आता है और कहता है,
अरे वाह भैया, अपने छोटे भाई को तो आप भूल ही गए। गांव के सारे गरीब दिखाई दिए आपको, पर मैं नहीं दिखाई दिया।
अरे नहीं रमेश, ऐसा नहीं है, मैं तुम्हें कैसे भूल सकता हूँ। बोलो, तुम्हें कितने पैसे चाहिए?
नहीं नहीं भैया, मुझे पैसे नहीं, वो Magical Money ट्रैक्टर चाहिए।
सुरेश बिना सोचे समझे उसे वो Magical Money ट्रैक्टर दे देता है। रमेश उसे घर ले जाता है। जब ये बात कमला सुनती है तब वो कहती है, ये क्या कर दिया आपने? अपने भाई पर इतना अंधविश्वास अच्छा नहीं होता है। रमेश को Magical Money ट्रैक्टर के साथ देखकर उसकी पत्नी बहुत खुश हो जाती है और वो कहती है, आपने तो सच कहा था कि आपके भाई आपको ये Magical Money ट्रैक्टर दे देंगे। अब पैसे मिलते ही सारा पैसा और ये ट्रैक्टर लेके किसी दूसरे शहर चले जाते हैं। रात होते ही Magical Money ट्रैक्टर से पैसे निकलने लगते हैं और ट्रैक्टर पैसों से भर जाता है। उसके बाद रमेश और सुधा उस Magical Money ट्रैक्टर से वो गांव छोड़कर जाने लगते हैं। ट्रैक्टर भर पैसा देखकर रमेश ने अपने भाई को ही धोखा दे दिया था, पर आधे रास्ते में ही वो ट्रैक्टर बंद हो जाता है। रमेश और सुधा ट्रैक्टर से नीचे उतरकर देखते हैं कि आखिर क्या हुआ है। तब ट्रैक्टर में से सारा पैसा गायब हो जाता है और वहां पर साधु बाबा प्रकट हो जाते हैं।
अरे ओ लालची रमेश, अपने ही भाई को धोखा देने जा रहे हो। जिस भाई ने हमेशा तुमसे प्यार किया है, तुम पे भरोसा किया है। ये Magical Money ट्रैक्टर तुम जैसे लालची इंसानों के लिए नहीं है।
साधु बाबा के ऐसे कहते ही वो Magical Money ट्रैक्टर गायब हो जाता है। दूसरे दिन रमेश अपने भाई से माफी मांगता है और मेहनत करने का वादा करता है।
Magical bamboo tractor. Mahendra अकेला मस्त मलंग होकर गांव शहर में घूमता था, लेकिन वो रहता रामपुर नाम के गांव में। वो जरूरत पड़ने पर सबकी मदद करता। एक बार जब वो अपने बाम्बू ट्रैक्टर से कहीं जा रहा था तो किसी की आवाज सुनकर वो रुक जाता है। अरे ओ गंगाराम, निकल घर के बाहर, कर्जा उतारना नहीं होता तो लेते क्यों हो? गंगाराम ने अपनी बेटी की शादी के लिए जमींदार से कर्जा लिया था। बस उसी के लिए वो गंगाराम के घर आया था। गंगाराम बाहर आकर कहता है, जी जमींदार जी, इस साल आपका सारा कर्जा चुका दूंगा, बस कुछ दिन की मोहलत दीजिए। अरे मैंने कोई खैरात खाना नहीं खोला, मुझे पैसे अभी के अभी चाहिए, नहीं तो घर खाली कर दो। लेकिन जमींदार जी, मेरे पास अभी एक फूटी कौड़ी नहीं है। ऐसा सुनते ही गुस्से से जमींदार अपने गुंडों को कहलवा कर गंगाराम को घर से बाहर निकालने के लिए भेजता है कि तभी महेंद्र उन गुंडों को रोकता है और कहता है,
रुक जाओ आप सब लोग, जमींदार जी किसी की मजबूरी का इस तरह फायदा नहीं लेते।
अरे तू कौन है और तुझसे मतलब, मेरे काम में दखल देने वाले तू होता कौन है?
खबरदार अगर किसी ने भी एक कदम आगे बढ़ाया तो।
लेकिन जमींदार के गुंडे महेंद्र की बात नहीं सुनते और घर के अंदर जाकर सारा सामान फेंकने लगते हैं। तभी उस जादुई बाम्बू ट्रैक्टर से बाम्बू निकलते हैं और वो गुंडों को मारने लगते हैं। वो सारे गुंडे वहां से डर के मारे भाग जाते हैं। महेंद्र अपने ट्रैक्टर को रोककर जमींदार से कहता है,
देखिए जमींदार जी, मुझे मारपीट में कोई दिलचस्पी नहीं है। गंगाराम का जितना कर्जा हुआ मैं दे दूंगा।
बेचारा जमींदार डरते डरते एक रकम महेंद्र को बताता है। महेंद्र अपने जादुई बाम्बू ट्रैक्टर से पैसे निकालकर जमींदार को देता है। जमींदार भी वहां से चला जाता है। इस तरह महेंद्र गंगाराम और गांव के पीड़ित लोगों की मदद करता रहता है। उस रात जब जमींदार रात में घर में सोचता रहता है, अरे ये महेंद्र कहाँ से आया है? आते ही सबकी मदद भी कर रहा है और उसका वो jadui tractor वो भी बड़ा कमाल का है। जमींदार ऐसे सोच ही रहा था कि उसे अपने ही घर के नीचे आवाज आने लगती है। वो खिड़की से देखता है तो महेंद्र अपने जादुई बैम्बू ट्रैक्टर से जाते हुए उसे दिखाई देता है। अरे ये महेंद्र इतनी रात आखिर यहाँ क्या कर रहा है? महेंद्र वहां से चला जाता है और जमींदार भी सो जाता है। सवेरे जब वो उठता है तो वो देखता है कि उसके घर में ही चोरी हो चुकी है। उसके घर का सारा सामान, पैसे, जेवर गायब थे। उसी के साथ गांव के किसानों के जमीनों के कागज भी गायब थे। ये सब देखकर वो रोने लगता है।
हे भगवान, अरे मैं लुट गया, बर्बाद हो गया, अब मैं क्या करूं? पुलिस के पास भी नहीं जा सकता, सारा का सारा काला धन जो है, क्या करूं मैं भगवान। ऐसा कहते हुए जमींदार रोने लगता है। जल्द ही यह बात गांव में फैल जाती है। जमींदार सोच सोच के परेशान हो जाता है। तब उसे रात वाली बात याद आती है और वो सोचता है, अच्छा अब समझ में आई सारी बात। तो उस रात वो महेंद्र ही था अपने जादुई बाम्बू ट्रैक्टर से मेरे घर में चोरी करने वाला। ऐसा कहकर जमींदार महेंद्र के पास जाता है और उससे कहता है, सुन रहे महेंद्र, मुझे सब पता चल गया कि तू एक चोर है। मैं अभी पुलिस को सारी बात बताता हूँ और तेरी सारी पोल खोल देता हूँ।
अरे वाह, बड़े जल्दी समझ में आई ये बात कि मैं एक चोर हूँ। पर ठीक है, तुम जाकर कह ही दो पुलिस स्टेशन में, मैं भी तुम्हारा सारा काला धन कहाँ छुपा कर रखा है वो बता देता हूँ।
ठीक है बच्चू, खुद जेल जाऊंगा लेकिन तुझे नहीं छोड़ूंगा।
ऐसा कहकर जमींदार वहां से घर चला जाता है। महेंद्र सच में एक चोर होता है, वो इसीलिए तो गांव-गांव में घूमता था, पर वो किसी गरीब के घर चोरी नहीं करता। ऐसे ही जमींदार के जैसे लालची जो गरीबों को सताते उन्हीं के यहाँ चोरी करता था। उस रात महेंद्र गांव के लोगों के घर के बाहर जमीन के कागज और कुछ पैसे रखकर चला जाता है। दूसरे दिन गांव के लोग अपनी अपनी जमीनों के कागज और पैसे पाकर खुश हो जाते हैं। तभी जमींदार पुलिस को लेकर महेंद्र के घर आता है। पुलिस तलाशी करते हैं पर उन्हें कुछ नहीं मिलता।
सच में साहब, यहाँ महेंद्र नाम का आदमी ही रहता है, वो एक चोर है, उसी ने मेरे घर में चोरी की है।
पुलिस गांव के लोगों से महेंद्र के बारे में पूछते हैं। तब एक आदमी कहता है,
साहब, यहाँ कोई महेंद्र नहीं रहता, यह घर तो कब से खाली पड़ा है। लगता है जमींदार जी के घर में चोरी होने के कारण ये पागल हो गए हैं और अनाप शनाप बक रहे हैं।
ये सुनकर पुलिस वहां से चली जाती है। जमींदार भी अपने सर पर हाथ लेकर वहीं बैठ जाता है। गांव वालों को सब पता था कि महेंद्र ने चोरी की थी, पर गांव वालों ने महेंद्र का साथ दिया। इस तरह महेंद्र अपने मैजिकल बाम्बू ट्रैक्टर से दूसरे गांव निकल जाता है और रामपुर के लालची जमींदार के जैसे ही दूसरे गांव के बाकी लालची जमींदारों के यहाँ चोरी करता और गांव के लोगों की मदद करता।